Hi guys, welcome to our YouTube channel The Real Investment. Alok industry stock के जैसे रिजल्ट्स लगे वैसे स्टॉक के अंदर टेन परसेंटेज के करीब करीब स्टॉक नीचे डाउन चला गया और स्टॉक के अंदर काफ़ी भारी गिरावट हमें इन दिनों भी देखने को मिल रही है। तो आखिर इस बीच स्टॉक के अंदर ऐसी क्या न्यूज़ आई और क्या स्टॉक पर इसका इम्पैक्ट पड़ते हुए देखने मिलेगा या फिर इम्पैक्ट अब भी पड़ते हुए हमें देखने को मिल रहा है, तो चलिए इस बारे में बात कर लेते हैं। और I hope so आप सभी ने भी ये गलती ना की हो और आपके पास Alok Industry ये स्टॉक आपके पास ज़रूर यहाँ पर होगा। तो चलिए बात कर लेते हैं हम Alok Industry स्टॉक का। अगर आज का परफॉर्मेंस देखेंगे तो स्टॉक आप यहाँ पर देख सकते हैं जो कि 2.42% डाउन है, यानी कि स्टॉक के अंदर आज भी गिरावट हमें देखने को मिली। लेकिन इस बीच आप देख सकते हैं 22.85 का स्टॉक ने यहाँ पर अपना हाई बनाया था। उसके बाद स्टॉक के अंदर लो देखा जाए तो 22.05 का। एक बात आपको यहाँ पर बता देना चाहूँगी जिससे आपको भी यहाँ पर राहत मिल सके, 20 के नीचे स्टॉक यहाँ पर जाने से रहा, 20 के नीचे स्टॉक यहाँ पर आपको जाते हुए बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा। और अगर जो भी किसी को यहाँ पर कोई डाउट हो या 20 के नीचे जा सकता है ऐसा लग रहा है तो आप ना यहाँ पर स्टॉप लॉस मेंटेन कर कर चलिए। लेकिन यहाँ पर रेयर ही चांसेस है कि स्टॉक 20 के नीचे जाए, तो ऐसा तो होने से रहा। अगर आप फिर भी चाहते हैं तो आप यहाँ पर स्टॉप लॉस मेंटेन कर सकते हैं। अब नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर मैं आपको वन मंथ का परफॉर्मेंस दिखाना चाहूँगी। वन मंथ के परफॉर्मेंस में देख सकते हैं स्टॉक के अंदर काफ़ी अच्छा ट्रेंड चल रहा था, स्टॉक हायर लेवल्स लगा रहा था और स्टॉक के अंदर तेज़ी भी बन रही थी और उसी साथ ही साथ स्टॉक के अंदर प्रॉफिट बुकिंग भी हमें देखने को मिल रही थी। लेकिन अगर 18 अक्टूबर से लेकर 28 अक्टूबर इन 10 डेज़ के बीच की बात की जाए तो स्टॉक के अंदर 17% से भी ज़्यादा की गिरावट हमें देखने को मिल रही है और स्टॉक के अब भी गर्दन नीचे की ओर ही हमें देखने को मिल रही है। क्या और भी गिरावट होगी या फिर यहाँ से एक स्टॉक के अंदर ब्रेकआउट आने को मिलेगा? अब यहाँ पर आज के ट्रेडिंग में मैंने यहाँ पर स्पेशली ये ऑर्डर बुक का चार्ट लिया है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं स्टॉक के अंदर 22.05 के लेवल पर 1 लाख से ज़्यादा यहाँ पर शेयर खरीदे गए हैं। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं 22 के लेवल्स पर स्टॉक के अंदर 4 लाख से भी ज़्यादा यहाँ पर शेयर खरीदे जा रहे हैं, यानी कि स्टॉक के अंदर एवरी डिप्स पे यहाँ पर बाइंग की जा रही है। क्योंकि इसके पीछे का रीज़न है वो भी मैं आपको बताऊंगी, क्योंकि काफ़ी अच्छा रीज़न है और इसके चलते स्टॉक के अंदर बाइंग हो रही है। तो ये बात तो आप समझ चुके होंगे कि यहाँ पर हर लेवल पर सेलिंग ही नहीं हो रही है सिर्फ, बल्कि इसके अंदर आप देख सकते हैं बाइंग भी हो रही है। नेक्स्ट लेवल पर और एक पॉइंट आपके सामने रखना चाहूँगी। आपने यहाँ पर बाइंग क्वांटिटी देखी one lakh fourteen thousand seven hundred forty nine और four lakh fourteen thousand three hundred fifty four. आप यहाँ पर बाइंग क्वांटिटी देख सकते हैं।
और सेलिंग क्वांटिटी आप देख सकते हैं थाउजेंड्स में देखने को मिल रही है और वहीं स्टॉक के अंदर बाइंग हो रही है लैक्स में। तो ये एक बात आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। जहाँ तक कि डिलीवरी पोर्शन की बात की जाए तो आप देख सकते हैं 55.15 परसेंटेज की डिलीवरी उठाई जा रही है। देख सकते हैं आप यहाँ पर स्टॉक के अंदर गिरावट हो रही है, स्टॉक के रिजल्ट्स भी वर्स्ट थे, लेकिन स्टॉक के अंदर आप देख सकते हैं 55.15 परसेंटेज की डिलीवरी उठाई जा रही है। अब जैसे कि स्टॉक के रिजल्ट्स कैसे, ये तो प्रमोटर्स को तो पता होता ही है कि स्टॉक के रिजल्ट्स कैसे रहेंगे और स्टॉक का परफॉर्मेंस हम कैसा देंगे। इसके बावजूद भी प्रमोटर्स ने अपना एक भी स्टेक यहाँ पर कम नहीं किया है, 75 परसेंटेज तक की अब भी होल्डिंग उनके पास है। म्यूचुअल फंड्स ने भी कोई भी यहाँ पर चेंजेस नहीं किए, नंबर ऑफ म्यूचुअल फंड्स तक यहाँ पर कम नहीं हुए हैं। इसके बावजूद फॉरेन इन्वेस्टर्स ने अपना 1.3 परसेंटेज का स्टेक बढ़ाकर 1.39 परसेंटेज कर दिया है, क्योंकि यहाँ से स्टॉक के अंदर हमें ग्रोथ देखने को मिलने वाली है, जो कि फॉरेन इन्वेस्टर्स ने अपने माइक्रो एनालिसिस पर यहाँ पर जो कि कैलकुलेट कर लिया है। और इसी के चलते यहाँ पर कोई भी शेयर होल्डिंग पैटर्न के अंदर नेगेटिव रूट हमें देखने को नहीं मिल रहा है। ये एक पॉजिटिव बात हमें देखने मिली। अब आपको बताना चाहूँगी मार्केट एक्सपर्ट्स क्या कहते हैं। Every dip in the counter should be seen as a buying opportunity. तो यहाँ पर भी कहा जा रहा है कि हर यहाँ पर डिप्स पे आपको बाइंग करनी चाहिए, अपॉर्चुनिटी देखनी चाहिए। Companies year on year revenue growth has almost double. आपको यहाँ पर बार बार बताना चाहूँगी, कंपनी के कुछ पॉइंट्स की वजह से प्रॉफिट और लॉस से हम सारी बातें यहाँ पर डिडक्ट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि कंपनी की कोई सिचुएशन हो सकती है ऐसी जिसके चलते कंपनी को लॉस हुआ हो। लेकिन आप देख सकते हैं कंपनी की रेवेन्यू ग्रोथ यहाँ पर डबल होते हुए हमें देखने को मिल रही है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। नेक्स्ट लेवल पर एक्सपर्ट यहाँ पर उसके ट्रिगर्स के बारे में बात कर रहे हैं, जो कि ट्रिगर्स आप देख सकते हैं मीडियम टर्म के लिए, जो कि रवि सिंगल जी यहाँ पर कह रहे हैं, वाइस चेयरमैन है वो जीसीएल सिक्योरिटीज़ के। वो Alok Industry पर कहते हैं कि almost doubling its revenue growth year on year basis पर। तो यहाँ पर मैंने आपको पहले भी रिजल्ट्स के बारे में भी बताती हूँ, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर आपको कंपेयर करने के लिए मैं कहती हूँ। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं growth year on year basis पर रेवेन्यू ग्रोथ काफ़ी अच्छी है और major take away from the quarter two financial 2022 and results announce yesterday, जिसके रिजल्ट्स के बाद स्टॉक के अंदर डाउन चला गया, ये बात वो कह रहे हैं। लेकिन आपको बताना चाहूँगी apart from this Reliance Industry has become the partner company now, क्योंकि अब Alok Industry ये स्टॉक रिलायंस Industry के साथ जुड़ चुका है, यानी कि फ्यूचर में स्टॉक के अंदर आपको ग्रोथ देखने को मिलेगी। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर जो है वो पीएलआई स्कीम का फायदा टेक्सटाइल Industry को किस लेवल पर हो रहा है आप सभी लोग जानते हैं, और इसी के चलते ट्राइडेंट स्टॉक के अंदर भी अपर सर्किट लगते हुए देखने को मिला, स्टॉक के अंदर भी हमें काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। तो ये दो बातें यहाँ पर देखने को मिलेगी, एक तो रिलायंस Industry के साथ कंपनी जुड़ चुकी है और पीएलआई स्कीम का भी यहाँ पर भर भर कर फायदा मिल रहा है। तो जितने आप नीचे के लेवल से इसके अंदर होल्डिंग बनाए रखेंगे उतना ज़्यादा फ्यूचर में आपको यह प्रॉफिट कमा कर देने वाला स्टॉक साबित होगा, ये बात यहाँ पर क्लियर हो चुकी है।
और यहाँ पर आपको एडवाइस भी दी जा रही है कि आपको यहाँ पर बाय ऑन डिप स्ट्रैटेजी अपनानी चाहिए, जो कि Sumit Bagadia ji executive directors and choice brokering said यहाँ पर करें, जो कि Alok Industry का शेयर है उसको स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पर ट्वेंटी का है। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पर ट्वेंटी का देखने मिल रहा है। One shall think the accumulating this textile counter maintain stop loss twenty for the short term target thirty के। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं शॉर्ट टर्म के स्टॉक के टारगेट प्राइसेस तीस के निकल कर आ रहे हैं और आपको यहाँ पर मेंटेन स्टॉप लॉस करने का है ट्वेंटी का। तो यहाँ पर एक बात क्लियर हो चुकी है कि स्टॉक यहाँ पर थ्री टू सिक्स मंथ के अंदर वेरी शॉर्ट टर्म का पीरियड यहाँ पर देखने मिल रहा है। Within in three to six month stock के अंदर टारगेट प्राइस आपको थर्टी सिक्स के देखने को मिलेंगे। Stock market experts were of the opinion at the Alok industry has been able to almost double its revenue growth year on year basis and ये रिलायंस कंपनी ग्रुप का एक कंपनी का पार्ट बन चुका है और पीएलआई स्कीम का भी इसका फायदा होगा। तो यहाँ पर आपको करंट डिप स्पेस के अंदर बाय करने की सिचुएशन देखने को मिलेगी और आप इसको बाय कर कर रख लेना और थर्टी सिक्स के इसके लेवल्स आपको थ्री टू सिक्स मंथ के अंदर देखने को मिलेंगे। सो, ये सारी बातें आई होप सो आप सभी को समझ में आ चुकी होगी। Alok Industry स्टॉक के रिलेटेड मैंने हर पॉइंट आपको एक क्लियरली समझाने की कोशिश की है और मेरा वो पॉइंट आप तक पहुंचा भी होगा। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना गाइज और मेरे चैनल पर नए होते चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। So thank you so much.